हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है photo reactivation. Photo reactivation जो है ये डीएनए को रिपेयर करने का डायरेक्ट मेथड है। It is the direct method to repair DNA. Okay, और मेरे ख्याल से सबसे सिंपलेस्ट मेथड है जो dnarepair के मेथड में काउंट करते हैं, सबसे सिंपलेस्ट मेथड है ये। बहुत ही सिंपल प्रोसीजर होता है, उस बेसिस पे मैं इसको बोल रहा हूं सिंपलेस्ट मेथड। ओके, अब देखिए सबसे पहले हम ये देखेंगे कि एक्चुअल में डीएनए की प्रॉब्लम क्या है, डीएनए का क्या डैमेज हो रहा है जिसकी वजह से photo reactivation की जरूरत पड़ेगी। तो मान लीजिए दिस इज डीएनए और डीएनए के अंदर डाइमर फॉर्मेशन हो जाए, जो मैं ऑलरेडी अपने लेक्चर्स में बता भी चुका हूं। मान लीजिए डीएनए के अंदर thiamine dimer या आप बोल सकते हैं प्यूरिन डाइमर फॉर्मेशन हो जाए। ओके, सो टी थाइमिन, ये क्या होता है, प्यूरिन, these are pyrimidine, और अगर ये ऐसे कनेक्ट हो जाए आपस में, okay, this is covalent bond, तो इसको बोलते हैं हम dimer formation. This is pyrimidine dimer formation, जिनके बीच में आपस में कोवेलेंट बॉन्ड बन चुकी है। ये वाली जो बॉन्ड थी यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेकडाउन हो चुकी है और इनके बीच में एडजेसेंट जो न्यूक्लियोटाइड है उनके बीच में बॉन्ड बन चुकी है। ठीक है, अब ये बॉन्ड बनती क्यों है? ये बॉन्ड बनती है जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया था यूवी लाइट के कारण। अगर डीएनए के ऊपर यूवी लाइट गिर जाती है तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, अब प्रॉब्लम हो गई है तो इस जगह पे रेप्लिकेशन नहीं हो पाएगी, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना जरूरी है। मेरे ख्याल से अब तक का ये सबसे इजी लेक्चर होने वाला है और मैं गारंटी देता हूं कि ये लेक्चर आपको पक्का समझ में आएगा, इतना ईजी लेक्चर है। अब देखिए इसमें photo reactivation का क्या रोल है। सबसे पहले तो देखो photo reactivation का मतलब क्या है। Photo reactivation फ्रेंड्स, नाम से क्या पता चला है, फोटो मतलब कि लाइट का एनरोलमेंट रहेगा। photo reactivation यानी कि ये जो डीएनए को रिपेयर करने का मेथड है ये लाइट के ऊपर डिपेंड है, it is a light dependent process. Okay, उसके बाद photo reactivation में एक्चुअल में होता क्या है? photo reactivation के अंदर कुछ ऐसे एंजाइम इंक्लूड होते हैं जो क्या करते हैं, इस डाइमर के को ब्रेक डाउन कर देते हैं। मतलब ये जो कोवेलेंट बनी बॉन्ड बनी है इनके बीच में, इस कोवेलेंट बॉन्ड को ब्रेक डाउन कर देंगे। तो आज हमें यही सीखना है कि कैसे photo reactivation के अंदर जो एंजाइम होते हैं वो कैसे इस बॉन्ड को, इस कोवेलेंट बॉन्ड को ब्रेक डाउन करते हैं। तो देखिए जैसे एक राजा होता है अपनी प्रजा का ख्याल रखता है, वैसे ही सेल के अंदर भी एक तरह का राजा है। तो मान लीजिए ये सेल के अंदर राजा है और इस राजा का नाम है photolyase. Actually it is an enzyme. ये राजा साहब हो गए, मुकुट बना देते हैं राजा साहब का अपन। ओके, अब ये क्या है? This is photolyase enzyme. Okay, ये एक तरह का फ्लेवोप्रोटीन है, it is a type of flavoprotein. अब जैसे मैंने बताया कि जैसे एक राजा अपनी प्रजा का ख्याल रखता है, वैसे ही सेल के अंदर ये आप ये समझ लीजिए कि यही राजा है, ठीक है, और ये है डीएनए। और डीएनए के अंदर प्रॉब्लम क्या चल रही है? डीएनए के अंदर बन चुके हैं डाइमर। तो मान लीजिए ये डाइमर है, ये प्रॉब्लम है, इसको ओवरकम करना है। तो ये राजा क्या करेगा, इस राजा ने देखा भाई, photolyase ने देखा भाई ये प्रॉब्लम हो रही है, तो ये अपने दो कमांडोज को भेजेगा। ये हमेशा तो अपने दो कमांडोज को साथ में रखता है और इसके जो दोनों कमांडोज हैं वो हमेशा मिलके काम करते हैं, वो कभी एक दूसरे से अलग नहीं रह सकते हैं। बिल्कुल जैसे बाहुबली और कटप्पा थे, बिल्कुल वैसे ही हैं इसके दोनों के दोनों सिपाही। तो इसके जो दो सिपाही है वो कौन है? एक का नाम है, देखिए इसके जो दो कमांडो हैं, एक का नाम है F A D, okay, flavin adenine dinucleotide, F A D, और इसका जो दूसरा कमांडो है उसका नाम है फोलेट। photolyase बोलेगा भाई, इन दोनों को बोलेगा भाई अपने डीएनए में प्रॉब्लम आ गई है, जा करके देखो क्या प्रॉब्लम आ रही है और उस प्रॉब्लम को जा करके उसका समाधान करके आओ। तो अब ये दोनों निकले हैं अपनी मंजिल की तरफ। इनकी मंजिल क्या है? यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है, इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना इन्हें, ठीक है। तो ये कैसे अपने इस दिक्कत को खत्म करते हैं? सबसे पहले तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि ये जो दोनों के दोनों हैं ये कोफैक्टर होते हैं। This two are cofactors, cofactor of photolyase enzyme, ठीक है। अब होगा क्या, जो एफ ए डी है, एफ ए डी से अलावा जो फोलेट है, फोलेट क्या करेगा? सबसे पहले फोलेट अपना काम करेगा। फोलेट बोलेगा एफ ए डी को भाई तू रुक एक मिनट के लिए, ठीक है, सबसे पहले मेरे को जाने दे। तो फोलेट क्या करेगा, फोलेट जहां पे प्रॉब्लम हो रही है उस जगह पे जाएगा और वहां पे जाकर के वहां पे लाइट है, लाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा। फोलेट क्या करेगा, let me write, एब्जॉर्ब लाइट, क्योंकि लाइट की वजह से ही यहाँ पे डैमेज हो रहा था। देखो हमने बोला ना लाइट की वजह से ही ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो फोलेट जाएगा और जा करके सबसे पहले लाइट को एब्जॉर्ब करेगा। अब जैसे ही फोलेट लाइट को एब्जॉर्ब करेगा तो ये एक्साइटेड हो जाएगा। फोलेट क्या हो जाएगा? एक्साइटेड, उत्तेजित हो जाएगा, बिल्कुल जोश आ जाएगा इसमें, चलो अब कुछ करते हैं, ठीक है। एफएडी बोलेगा भाई तू इतना उत्तेजित मत हो, इतना एक्साइटेड मत हो, अभी मैं भी हूं, ठीक है, मुझे मत भूल, अभी मैं भी हूं। तो क्योंकि फोलेट एक्साइटेड हो गया है तो एक्साइटेड होने के बाद में ये इलेक्ट्रॉन रिलीज करने लग जाएगा। फोलेट क्या करेगा, हम फोलेट एक्साइट होने के बाद में इलेक्ट्रॉन रिलीज करना स्टार्ट कर देगा। तो ये हो गया इलेक्ट्रॉन। ओके, फोलेट एक्साइट होके इलेक्ट्रॉन रिलीज कर रहा है। एफएडी बोला भाई तू रुक, तेरा भाई अभी है तेरे पास में, तो टेंशन ना ले, मैं आ रहा हूं। एफएडी क्या करेगा, एफएडी इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा। एफएडी क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेगा और कन्वर्ट हो जाएगा एफएडीएच2 में। एफएडी इस इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के बाद में कन्वर्ट हो गया एफएडीएच2। अब, अब F A D, F A D H two के पास में इलेक्ट्रॉन है, वो बहुत हाई पावर के इलेक्ट्रॉन्स है इसके पास में, ठीक है, इलेक्ट्रॉन है इसके पास में हाई पावर के। तो ये क्या करेगा, अब फाइनल इसको है ना एक्शन लेने का बड़ा शौक है, झगड़े करने का बड़ा शौक है, बम्बार्डिंग करने का बड़ा शौक है, तो ये अटैक कर देगा इस कोवैलेंट बॉन्ड पे, इस डबल बॉन्ड पे, इस डाइमर के ऊपर। ये क्या करेगा, जो इलेक्ट्रॉन इसने फोलेट से लिए थे उन इलेक्ट्रॉन्स को फेंक फेंक के मारेगा ऐसे फटाफट फटाफट, एक के बाद एक, एक के बाद एक। और उन इलेक्ट्रॉन के कारण, इस इलेक्ट्रॉन के कारण ये जो डाइमर होगा ये ब्रेक डाउन हो जाएगा। ओके, और यही तो प्रॉब्लम थी, इसी को सॉल्व करना था। डाइमर अगर ब्रेक डाउन हो गया उसके बाद में पॉलीमरेज इस सिचुएशन को नॉर्मल कर देगा, मतलब यहाँ पे स्ट्रैंड को नॉर्मल फिर से बना देगा, बॉन्डिंग वगैरह। और उसके बाद इस इलेक्ट्रॉन को जब काम कंप्लीट हो जाएगा तो ये अपने हथियारों को वापस लेकर के आ जाएंगे। ओके, मीन्स सिचुएशन जब यहाँ पे नॉर्मल होगी तो अपने इलेक्ट्रॉन को वापस लेकर के वापस बैक टू द नॉर्मल आ जाएंगे, बैक टू normal. Okay, it means एक साइक्लिक सा प्रोसेस हो जाता है। तो देखो कितना इजी सा है। सबसे पहले देखो राजा साहब कौन है, photolyase. इसके दो सिपाही कौन है, एफएडी और फोलेट, जो हमेशा मिलके काम करते हैं, दोनों कोफैक्टर हैं। दोनों को भेजा प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए। फोलेट बोला भाई पहले मेरे को आगे जाने दे। फोलेट गया और लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया, एक्साइटेड हो गया, बिल्कुल उत्तेजित, एक्टिवेटेड हो गया, और उसके बाद इलेक्ट्रॉन निकालने लग गया। एफएडी बोला भाई रुक, इलेक्ट्रॉन मेरे को दे, इन इलेक्ट्रॉन की मेरे को जरूरत है। एफएडी ने इलेक्ट्रॉन को लेके अपने आप को कन्वर्ट किया पहले एफएडीएच2 में, अपने आप को तैयार किया, और फिर इन इलेक्ट्रॉन को फेंक फेंक के मारने लग गया। किसके ऊपर? thiamine dimer के ऊपर, pyrimidine dimer के ऊपर, और उसको ब्रेक डाउन कर दिया जो प्रॉब्लम हो, हो रही थी यूवी लाइट के कारण। और उसके बाद अपने इलेक्ट्रॉन को वापस ले लिया, back to the normal position. इस टाइप से ये मैकेनिज्म है, इस टाइप से ये प्रक्रिया होती है photo reactivation की। ठीक है, तो देखो photo reactivation क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि फोलेट तभी काम करेगा जब इसको लाइट मिलेगी, मतलब कि लाइट की प्रेजेंस में ही फोलेट एक्साइटेड होता है, इसीलिए इसको बोलते हैं फोटो, मतलब लाइट के कारण रीएक्टिवेट, कि फोलेट जो है वो एक्टिवेट हो जाता है, चार्ज हो जाता है, और चार्ज होने के बाद ये अपने इलेक्ट्रॉन एफएडी को देता है। तो ये था ओवरऑल प्रोसेस। अब आपको समझना है कि कौन कौन से ऑर्गेनिज्म इसको शो करते हैं। सो देखिए photo reactivation की जो प्रोसेस है, photo reactivation की जो प्रोसेस है, it is shown by prokaryotes. तो सभी दिखाते हैं, चाहे वो नॉर्मल बैक्टीरिया हो, चाहे वो आर्की बैक्टीरिया हो, all prokaryotes, all prokaryotic cell show the process of photo reactivation. अब यूकैरियोट्स में सारे यूकैरियोट नहीं है, but many eukaryotes show this process. अब कौन कौन से यूकैरियोट शो करते हैं उनको याद रखने के लिए एक आपको इजी सी ट्रिक बता देता हूं, आप सबको याद रखना है बर्फ, बी ए आर एफ, बर्फ मतलब आइस, बर्फ, ठीक है। बर्फ से आपको एग्जांपल याद रखने हैं। बी से बन जाएगा अपना बर्ड्स, ए से बन जाएगा एम्फीबियंस, आर से बन जाएगा रेप्टाइल्स और एफ से बन जाएगा फिश। ये चारों कैटेगरी के जितने भी एनिमल आते हैं वो सारे के सारे photo reactivation की dnarepair की इस प्रोसेस को शो करते हैं। बट अब छोटी सी बात याद रख लेना कि जो बर्ड्स हैं, बर्ड्स सिर्फ और सिर्फ एम्ब्रियो स्टेज पे इस प्रोसेस को शो करते हैं।
only at embryo stage. बस इतना ध्यान रख लेना, ठीक है। तो ये होगा भाई कौन प्रोसेस को शो करते हैं। अब क्या ह्यूमन शो करते हैं इस प्रोसेस को? So photo reactivation is not shown by human beings. इंसानों के अंदर, ह्यूमंस के अंदर photo reactivation नहीं होता है। हमारे अंदर डीएनए को रिपेयर करने के और बहुत तरीके होते हैं। So it is absent in human beings. बस इतना सा प्रोसेस था, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। पता नहीं क्यों कॉलेज यूनिवर्सिटीज में सिंपल से प्रोसेस को इतना कॉम्प्लिकेटेड बना के पेश किया जाता है। तो आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आ गया। अगर लेक्चर समझ में आ गया तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।